Hello friends, welcome to my channel learn with Mahi. आज 24 February है और आज के करंट अफेयर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उससे रिलेटेड फैक्ट्स भी मैं आपको बताऊंगी। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना और आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में बताएं। और आज के क्वेश्चंस की PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram Channel से। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, लिंक पर क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन भी कर सकते हैं, वहां आपको सारी PDF एक जगह मिल जाएंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इज गुलाबचंद कटारिया ने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है? So correct answer is A Assam. Assam की राजधानी दिसपुर है और यहाँ के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा हैं। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया है। असम सरकार ने मटिया बाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी है। पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन सिलचर में किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की। ट्रीज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम असम में शुरू हुआ है। कटी बिहू त्योहार असम में मनाया गया है। सेकंड क्वेश्चन इज किस देश ने 800 अरब डॉलर के मेगा प्रोजेक्ट मुकाब की घोषणा की है? So correct answer is B Saudi Arab. Mukaab दुनिया का सबसे हाईटेक शहर बनाया जाएगा। इस शहर की लंबाई 400 किलोमीटर, चौड़ाई भी 400 किलोमीटर और ऊंचाई 400 मीटर होगी। इस शहर में लगभग एक लाख चार हजार फ्लैट्स होंगे, 9000 होटल रूम होंगे और 14 लाख स्क्वायर मीटर का ऑफिस एरिया होगा। सऊदी अरब से 2023 में अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला रायना बर्नावी हैं। पुर्तगाल के striker Cristiano Ronaldo Al Nassr football club से जुड़े हैं। द लाइन नामक दुनिया का पहला वर्टिकल शहर सऊदी अरब में स्थापित किया जाएगा। Third question is Argentina Open खिताब 2023 किसने जीता है? So correct answer is B Carlos Alcaraz. Carlos Alcaraz सबसे कम उम्र में विश्व नंबर वन एटीपी खिलाड़ी बने हैं। नोवाक जोकोविच ने छठा एटीपी फाइनल्स खिताब जीता है।
आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय शरत कमल बने हैं। स्विट्जरलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर पहला बिली जीन किंग कप जीता है। फोर्थ क्वेश्चन इज, भारतीय टेलीफोन उद्योग के नए सीएमडी कौन नियुक्त हुए हैं? So correct answer is C Rajesh Roy. NITI Aayog का नया सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है। भारतीय अमेरिकी नील मोहन यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। संयुक्त राष्ट्र सामाजिक आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्ष रुचिरा कंबोज चुनी गई हैं। आईसीएआई ने अनिकेत सुनील तलाटी को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश राजेश बिंदल को नियुक्त किया गया है। फिफ्थ क्वेश्चन इज, कहाँ ओला, ऊबर और रैपिडो बाइक टैक्सी पर प्रतिबंध लगाया गया है? So correct answer is D Delhi. Sixth question is, किस देश ने म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन की मेजबानी की है? So correct answer is A Germany. यह वैश्विक सुरक्षा के मुद्दों पर केंद्रित सम्मेलन है। सेवेंथ क्वेश्चन इज, सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने भारत के साथ मैत्री सांस्कृतिक साझेदारी की है? So correct answer is B Australia. जासूसी चिंताओं को लेकर ऑस्ट्रेलिया अपने कार्यालयों से चीनी कैमरे हटाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने अपनी करेंसी से ब्रिटिश राजशाही की तस्वीरें हटाने की घोषणा की है। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेटर बेलिंडा क्लार्क ने खुद अपनी मूर्ति का अनावरण किया है। वीना नायर को ऑस्ट्रेलिया में प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला है। एट्थ क्वेश्चन इज, उत्तर प्रदेश के आगरा में 10 दिवसीय ताज महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? So correct answer is D Yogendra Upadhyay. Yogendra Upadhyay Uttar Pradesh सरकार में उच्च शिक्षा मंत्री हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और यह गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं। और उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु बारहसिंघा है और राजकीय पक्षी सारस है, राष्ट्रीय पुष्प पलाश है और राज, राजकीय वृक्ष अशोक है। ये उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है।
24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार प्रकृति और पक्षी महोत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लड़कियों के लिए आरोहिणी पहल प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने वीएफएस वैश्विक संयुक्त वीज़ा आवेदन केंद्र का उद्घाटन किया है। नाइन्थ क्वेश्चन इज, किसने 2027 तक महिला प्रीमियर लीग के लिए शीर्षक प्रायोजन अधिकार प्राप्त किए हैं? So correct answer is A Tata group. WPL के अगले पांच संस्करण तक टाइटल स्पॉन्सरशिप टाटा ग्रुप ने हासिल की है। टेंथ क्वेश्चन इज, किसे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? So correct answer is B doctor Mahendra Mishra. Bangladesh के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया है। यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मर्केल को सम्मानित किया गया है। राखी कपूर ने नाउ यू ब्रीथ के लिए गोल्डन बुक्स अवार्ड 2023 जीता है। म्यूजिक कंपोजर रिकी केज ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड 2023 जीता है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली एशियाई एम योह बनी है। अंबिका सुथन मंगड़ ने ओडक्कुझल पुरस्कार जीता है। Eleventh question is, Dmitry Dmitruk को किस देश की मुक्केबाजी टीम का कोच नियुक्त किया गया है? So correct answer is A Bharat. Twelfth question is, 2023 का ज्ञानप्पन पुरस्कार किसे दिया गया है? So correct answer is C V Madhusudanan Nair. Thirteenth question is, Dada Saheb Phalke अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया है? So correct answer is B triple R. Fourteenth question is, Uttar Bharat का पहला परमाणु संयंत्र कहाँ बनेगा? So correct answer is C Haryana. तीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला फरीदाबाद में हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कुरुक्षेत्र में किया गया।
हरियाणा के मुख्यमंत्री ने ई उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया है। हरियाणा सरकार ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य किया है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में हरियाणा सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया है। फिफ्टींथ क्वेश्चन is, पश्चिम और मध्य के लिए पहली पीएम गति शक्ति कार्यशाला कहाँ आयोजित की गई है? So correct answer is C, Goa. केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने गोवा में आर्द्र भूमि बचाओ अभियान शुरू किया। गोवा सरकार ने the vision for all school eye health कार्यक्रम शुरू किया है। भारत के दूसरे सबसे लंबे केबल स्थित आठ लेन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन गोवा में हुआ। सिक्सटीन क्वेश्चन is, Bharat और मिस्र ने कहाँ तीसरी आतंकवाद विरोधी संयुक्त कार्य समूह की बैठक आयोजित की है? So correct answer is D, New Delhi. Seventeenth question is, La Ganesan ने किस राज्य के 21वें राज्यपाल के रूप में शपथ ली है? So correct answer is B, Nagaland. वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 नागालैंड में मनाया गया। तेईसवें हॉर्नबिल फेस्टिवल की मेजबानी नागालैंड करेगा। एनईवीए कार्यक्रम को लागू करने वाला पहला राज्य नागालैंड बना है। केंद्रीय कृषि मंत्री ने नागालैंड में हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किया है। नागालैंड के मुख्यमंत्री ने सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है। एटीन क्वेश्चन is, किस स्पोर्ट्स कंपनी ने 350 अरब रुपए के सौदे के तहत भारतीय क्रिकेट टीम किट को प्रायोजित करेगी? So correct answer is A, Adidas. Nineteen question is, Bharat का पहला एग्री चैटबॉट अमा क्रुसाई कहाँ लॉन्च किया गया है? So correct answer is A, Odisha. Twentieth question is, कौन सा देश अगस्त में पहली बार मालाबार नौसैनिक अभ्यास आयोजित करेगा? So correct answer is D, Australia.
Thanks for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। Thank you.